BYJU'S एग्जाम प्रेप आपकी सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी के लिए एक प्रवेश द्वार की तरह रहा है। हम अपने यूट्यूब चैनल के जरिए 2023 में आपके लिए और भी बेहतर प्रयास करने जा रहे हैं। 3 जनवरी 2023 से द हिंदू समाचार पत्र विश्लेषण प्रतिदिन दोपहर 12 बजे से लाइव होगा, जिसमें आप अपने पसंदीदा शिक्षक के द्वारा अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। इतना ही नहीं, इस प्रतिष्ठित परीक्षा को उत्तीर्ण करने में आपकी सहायता हेतु नए साल के लिए और भी ज्यादा पहले हमारी तरफ से आपके लिए आयोजित की जा रही हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और अपने सिविल सपने को उड़ान दें।
नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग 30 दिसंबर 2022 के द बिग न्यूज में चर्चा करने वाले हैं India Australia ECTA। तो यह ECTA क्या है? Economic cooperation and trade agreement. तो दोस्तों, हम लोग इसमें बात करेंगे कि यह ECTA समझौता किस प्रकार दोनों देशों को लाभ पहुंचाएगा। इसके साथ साथ हम लोग बात करेंगे इसमें कि सभी टैरिफ लाइन पर भारतीय वस्तुओं को शून्य सीमा शुल्क के साथ ऑस्ट्रेलिया के बाजारों में पहुंच प्राप्त होगी। और साथ साथ हम लोग बात करेंगे India Australia रिलेशन के बारे में भी, इसकी थोड़ी सी पृष्ठभूमि पर भी चर्चा करेंगे। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण आज का टॉपिक है, इसे जरूर सुनिएगा पूरा। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि India Australia economic and cooperation trade agreement comes into force, यानी अब यह प्रभावी हो गया है। यानी India goods on all tariff line to get access to Australian market with zero custom duty, ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। And additional 10 lakh job to be created in India under ECTA, यानी economic and cooperation trade agreement. दोस्तों, Indian yoga teachers and chef to benefit from annual visa quota and over 1 lakh Indian student to benefit from post study work visa. तो इन सब बातों को हम लोग विश्लेषण करेंगे। तो भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग व्यापार समझौता, तो दोस्तों भारत ने अगर देखा जाए तो इस वर्ष दो महत्वपूर्ण समझौते किए हैं। इससे पूर्व इस वर्ष के प्रारंभ में यानी 1 मई को भारत यूएई व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौते के प्रभावी होने के बाद अब 29 दिसंबर से भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता लागू हो गया है। इससे दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय व्यापार एवं द्विपक्षीय संबंधों में और प्रगाढ़ता आएगी और इस तरह से भारत के 6000 से ज्यादा उत्पादों के निर्यात पर ऑस्ट्रेलिया में कोई भी शुल्क नहीं लगेगा। दोस्तों, द ECTA यानी economic cooperation and trade agreement 2 अप्रैल 2002 को हस्ताक्षर किया गया था एंड रेटिफाई ऑन 21 नवंबर, यानी 21 नवंबर को इसकी अभिपुष्टि की गई। और दोस्तों 29 नवंबर को लिखित अधिसूचनाओं का आदान प्रदान किया गया था और उसी के 30 दिन बाद 29 दिसंबर से यह समझौता प्रभावी हो गया। तो दोस्तों यह तो रहा इसके बारे में कि यह कब कब क्या हुआ। इसमें महत्वपूर्ण यह हो जाता है, यहां पर आप देख सकते हैं कि zero duty by Australia on 100% tariff line, additional 10 lakh job in India, increase investment from Australia, over 1 lakh Indian student to benefit from post study work visa and Indian yoga teacher and chef to gain with annual visa quota. तो दोस्तों ये कह रहा है, यहां पर आप देख सकते हैं कि over 45 to 50 billion bilateral trade in 5 year, यानी अगले 5 वर्षों में 45 से 50 बिलियन अमेरिकी डॉलर का दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय व्यापार होगा। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया द्वारा शत प्रतिशत टैरिफ लाइनों पर शून्य शुल्क होगा। तो इस तरह से भारत और ऑस्ट्रेलिया ईसीटीए दोनों देशों के बीच व्यापार को प्रोत्साहित करने तथा उसमें सुधार लाने के लिए संस्थागत तंत्र उपलब्ध कराएगा और यह भारत और ऑस्ट्रेलिया द्वारा संचालित लगभग सभी टैरिफ लाइनों को कवर करेगा। दोस्तों अगले 4 से 5 वर्षों में भारत में अतिरिक्त 10 लाख रोजगार सृजित होंगे, यानी इस समझौते के बाद से दोनों देशों के बीच और ज्यादा प्रगाढ़ता बढ़ेगी। यानी भारत को इससे रत्न एवं आभूषण, कपड़ा, चमड़ा, फुटवियर, फर्नीचर, खाद्य एवं कृषि उत्पाद, इंजीनियरिंग वस्तुएं, चिकित्सा उपकरणों, ऑटोमोबाइल जैसे भारत के श्रम आधारित क्षेत्रों सहित इसके 100% टैरिफ लाइनों पर उपलब्ध कराए गए वरीयतापूर्ण बाजार पहुंच से लाभ प्राप्त होगा। तो दूसरी तरफ भारत अपनी टैरिफ लाइनों में से 70% से अधिक पर ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया की निर्यात दिलचस्पी वाली लाइनों सहित वरीयतापूर्ण पहुंच देने की पेशकश करेगा, जिनमें मुख्य रूप से कच्चे माल तथा कोयला, खनिज अवयव, अयस्क तथा वाइन जैसी मध्यवर्ती वस्तुएं शामिल हैं। यहां पर आप देख सकते हैं कि भारत ऑस्ट्रेलिया को निर्यात में पेट्रोलियम उत्पाद, वस्त्र, परिधान, इंजीनियरिंग सामान, चमड़ा, रसायन और रत्न आभूषण, जबकि आयात में कच्चा माल। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया को परिष्कृत वस्तुएं निर्यात करने की बहुत सारी संभावनाएं हैं भारत के पास, क्योंकि वह मुश्किल से किसी वस्तु का विनिर्माण करते हैं। वे मुख्य रूप से कच्चा माल और मध्यवर्ती उत्पादक देश हैं।
तो इस तरह से हमें सस्ती वस्तुएं प्राप्त होंगी जो हमें न केवल वैश्विक रूप से और अधिक प्रतिस्पर्धी बना देंगी, बल्कि हमें भारतीय उपभोक्ताओं की बेहतर तरीके से सेवा करने में भी सक्षम बनाएंगी और हमें और अधिक किफायती कीमतों पर और ज्यादा गुणवत्तापूर्ण वस्तुएं प्रदान करने में सक्षम बनाएंगी। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया आज देखा जाए तो यूरेनियम के प्रमुख उत्पादक यानी यूरेनियम का सबसे अधिक भंडार ऑस्ट्रेलिया के पास है। यहां पर आप देखेंगे ये केप यॉर्क पेनिनसुला है, यहां पर वीपा खान है जो कि विश्व की सबसे बड़ी बॉक्साइट की खान है। यहां पर आप लोग देख रहे होंगे माउंट ईसा, यहां सीसा, तांबा, जस्ता, चांदी सभी प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। इसी तरह से ब्रोकन हिल है, यहां पर आप देखेंगे तो कालगुर्ली और कूलगार्डी सोने की खाने हैं, यहां पर हीरा पाया जाता है। तो इस तरह से हम कच्चा माल वहां से प्राप्त करेंगे और भारत और ऑस्ट्रेलिया इस तरह से इन वस्तुओं को परिष्कृत करके भारत निर्माण करेगा और अपना निर्यात बढ़ाएगा और वैश्विक प्रतिस्पर्धा में भारत आगे बढ़ेगा। भारत के श्रम प्रधान क्षेत्र में जैसे मैंने बताया रत्न आभूषण, कपड़ा, चमड़े, जूते, फर्नीचर, भोजन, कृषि उत्पाद, इंजीनियरिंग उत्पाद, चिकित्सा उपकरण और ऑटोमोबाइल को भी लाभ होगा। दोस्तों भारत का डेयरी उद्योग आप देख सकते हैं, भारत में मवेशियों की संख्या विश्व के प्रमुख देशों में से एक है, यानी टॉप फाइव कंट्री में आता है। भारत दुग्ध का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, तो ऐसे में डेयरी उद्योग को भी काफी लाभ मिलेगा। चमड़ा उद्योग में भी हम बहुत ज्यादा प्रगति करेंगे। दोस्तों फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री भी हमारी बहुत तेजी से प्रगति करेगी। तो कहने का यही मतलब है कि यह संबंध काफी आगे ले जाएगा। दोस्तों जहां तक सेवाओं में व्यापार का संबंध है तो ऑस्ट्रेलिया ने लगभग 135 उप क्षेत्रों में व्यापक प्रतिबद्धताओं तथा भारत की दिलचस्पी वाले मुख्य क्षेत्रों को कवर करते हुए 120 उप क्षेत्रों में सर्वाधिक वरीयतापूर्ण यानी मोस्ट फेवर्ड नेशन राष्ट्र, सर्वाधिक वरीयतापूर्ण राष्ट्र का दर्जा देने की पेशकश की है। तो दूसरी तरफ भारत ने 103 उप क्षेत्रों में ऑस्ट्रेलिया को बाजार पहुंच तथा व्यवसाय सेवाओं, संचार सेवाओं, निर्माण तथा संबंधित इंजीनियरिंग सेवाओं आदि जैसे 11 व्यापक सेवा क्षेत्रों से 31 उप क्षेत्रों में सर्वाधिक वरीयतापूर्ण राष्ट्र यानी मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा देने की पेशकश की है। तो दोस्तों दोनों पक्षों ने इस समझौते के तहत फार्मास्यूटिकल उत्पादों पर एक अलग परिशिष्ट पर सहमति जताई है, जो कि पेटेंटीकृत, जेनेरिक तथा बायोसिमिलर दवाओं के लिए फास्ट ट्रैक अनुमोदन में सक्षम बनाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि दोनों देशों के बीच यह समझौता पॉइंट वाइज अगर ध्यान रखेंगे तो क्या क्या मैंने बताया कि ऑस्ट्रेलिया द्वारा 100% टैरिफ लाइनों पर शून्य शुल्क होगा। चार से पांच वर्षों में भारत में अतिरिक्त 10 लाख रोजगार सृजित होंगे। ऑस्ट्रेलिया से निवेश में वृद्धि होगी। एक लाख से अधिक भारतीय छात्रों को पोस्ट पोस्ट स्टडी वर्क वीजा डेढ़ से चार वर्ष तक का लाभ होगा और इस तरह से भारतीय योग शिक्षकों और रसोइयों को भी वार्षिक वीजा कोटा मिलेगा। और यह समझौता अगले पांच वर्षों में द्विपक्षीय व्यापार, जो वर्तमान में 27 बिलियन अमेरिकी डॉलर है, बढ़ करके 45 से 50 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक ले जाने में मदद करेगा। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया पहले दिन से ही 96.4% निर्यात के लिए भारत को शून्य शुल्क पहुंच की पेशकश कर रहा है। इससे कई उत्पाद शामिल हैं जो वर्तमान में ऑस्ट्रेलिया में 4 से 5 प्रतिशत सीमा शुल्क को आकर्षित करते हैं। और दोस्तों, यह 1 जनवरी 2023 से तेजी से कार्य करेगा। तो यह मान सकते हैं कि इस वर्ष दो प्रमुख समझौते में से एक रहा, एक यूनाइटेड अरब अमीरात के साथ और दूसरा ऑस्ट्रेलिया के साथ। दोस्तों, भारत ऑस्ट्रेलिया के संबंधों की बात करें, एट प्रेजेंट टाइम अगर हम लोग बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया भारत का सत्रहवां सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है, जबकि नई दिल्ली कैनबरा का नौवां सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है। तो दोस्तों, 2021-22 में वस्तुओं और सेवाओं का जो बायलेटरल ट्रेड हुआ था 27.5 बिलियन डॉलर का था। तो इस तरह से भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच प्रगाढ़ द्विपक्षीय संबंध हैं, जिनमें हाल के वर्षों में काफी बदलाव हुए हैं। अब यह एक सकारात्मक दिशा में विकसित होकर मित्रतापूर्ण साझेदारी में बदल गए हैं। दोस्तों, India ऑस्ट्रेलिया व्यापक रणनीतिक साझेदारी India Australia leaders virtual summit के दौरान आरंभ हुई, जो दोनों देशों के बहुपक्षीय तथा द्विपक्षीय संबंधों की आधारशिला है। दोस्तों, वर्ष 2019 एंड 21 के बीच ऑस्ट्रेलिया को भारत का जो वस्तु निर्यात यानी गुड्स एक्सपोर्ट 135% इंक्रीज हुआ, यानी भारत के निर्यातों में मुख्य रूप से परिष्कृत उत्पादों का एक व्यापक बास्केट शामिल है तथा वर्ष 2021 में यह 6.9 बिलियन अमेरिकी डॉलर का था। तो वर्ष 2021 में ऑस्ट्रेलिया से भारत द्वारा किया गया माल का आयात 15.1 बिलियन अमेरिकी डॉलर था, जिसमें बड़े पैमाने पर कच्चा माल, खनिज और मध्यवर्ती सामान शामिल थे। भारत और ऑस्ट्रेलिया एक महत्वपूर्ण रणनीतिक साझेदार भी हैं, यानी स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी हैं। दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों ही देश क्वाड ग्रुप यानी India, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान इसके सदस्य हैं, ताकि सहयोग को और बढ़ाया जा सके, साझा चिंताओं के कई मुद्दों पर साझेदारी विकसित की जा सके। दोस्तों, इसी तरह से भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान के साथ त्रिपक्षीय आपूर्ति श्रृंखला पहल में शामिल है, जो हिंद प्रशांत क्षेत्र में आपूर्ति श्रृंखलाओं में लचीलेपन को बढ़ाने का प्रयास करता है। तो इस तरह से यह दोनों देशों के बीच समझौता निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि दोनों देशों के बीच संबंधों में और प्रगाढ़ता लाएगा और इस तरह से भारत वैश्विक स्तर पर और तेजी से प्रगति करेगा। दोस्तों, आज के लिए आप लोगों के लिए पहला प्रश्न है कि भारत ऑस्ट्रेलिया के अलावा इस वर्ष किस खाड़ी देश के साथ व्यापक आर्थिक समझौता किया है?
दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कालगुर्ली और कूलगार्डी यह दो प्रसिद्ध खाने किस खनिज के लिए प्रसिद्ध हैं जो कि ऑस्ट्रेलिया में स्थित हैं। इसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया की बॉक्साइट की सबसे बड़ी वीपा खान ऑस्ट्रेलिया के किस प्रांत में स्थित है? इन दोनों प्रश्नों के उत्तर आप लोगों को जरूर देना है। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।